नमस्कार दोस्तों, मैं आप लोगों को एक ऐसी तांत्रिक वस्तु के बारे में बताने जा रहा हूं, यदि आपको मिल जाए तो मित्रों आप रातों रात माला माल हो सकते हैं। यह एक ऐसी तांत्रिक वस्तु है जिसकी शक्ति से कोई भी काम किया जा सकता है। आपके हर एक काम बनेंगे और आपकी तिजोरी को पैसे से भर देगी। यह साधारण तांत्रिक वस्तु नहीं है, यह एक इतनी खतरनाक तांत्रिक वस्तु है जिसका जो प्रभाव है बहुत ही जल्दी दिखता है। हम बात कर रहे हैं सियार सिंघी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सियार एक चुस्त और चालाक प्राणी है। इस प्राणी के सिर पर एक गांठ उत्पन्न हो जाती है जिसे सियार सिंगी कहा जाता है। और सियार सिंगी असली सियार सिंगी है। कुछ व्यापारी नकली siyar singi भी बेच रहे हैं, उनसे आपको बच के रहना है। असली siyar singi मिल जाए तो विधि पूर्वक ऐसा किया जाता है कि साधक siyar singi को पहले निम्न मंत्र से आवश्यकता अनुसार सिद्ध कर ले। सिद्ध करने की विधि इस प्रकार है। siyar singi को सर्वप्रथम सिंदूर लगाएं, फिर तांबे की प्लेट में स्थापित करें, सामने तिल का तेल डालकर दीपक जलाएं और सामने बैठकर मंत्र जाप कर लें। कम से कम ग्यारह माला, आपको कम से कम ग्यारह माला मंत्र जाप कर लेना है। इससे siyar singi सिद्ध हो जाएगी। और जो siyar singi को सिद्ध करने का मंत्र है वो मंत्र भी मैं बताऊंगा। मंत्र बहुत छोटा है, मंत्र है, सुनिए ध्यान से, ह्रीम क्लीम स्वाहा, ह्रीम क्लीम स्वाहा। यह मंत्र है दोस्तों। सिद्ध siyar singi अचूक प्रभावशाली होती है। जी हाँ दोस्तों, यह पैसे को ऐसे खींचती है ना कि अब मैं क्या बताऊं आपसे। अगर आपने siyar singi को तिजोरी में रख दिया, भाई साहब आपकी अलमारी धन से भर जाएगी। बहुत प्रभावशाली है ये siyar singi, चलती है दो। जी हाँ दोस्तों, ये हरकत करती है, आपको तभी इसकी शक्ति का आभास हो जाएगा। और इसका प्रयोग वशीकरण के लिए बहुत उत्तम माना जाता है। वशीकरण के लिए siyar singi को निम्न मंत्र से अगर ग्यारह माला जप कर लें, जी हाँ दोस्तों, ग्यारह माला के बाद आपको जप करके जब siyar singi को सिद्ध कर लोगे, तब अगर किसी को आपको वश में करना है, जी हाँ दोस्तों, सम, वो किसी का सम्मोहन करना है, भयंकर वशीकरण करना है, आपको उसको गुलाम बनाना है, तो दोस्तों इस मंत्र का जाप करना है। वशीकरण मंत्र सुन लीजिए। मंत्र है, ओ मनमोहिनी रानी ऊंचे सिंहासन पर बैठी, मोह मोह रही दरबार मेरी, शक्ति गुरु की भक्ति दुहाई तुझे, गौरा पार्वती हनुमान की आन ना लगे तो लौना चमारी की आन। दोस्तों यह मंत्र है, मंत्र मैं आपको डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, नहीं तो आपकी स्क्रीन में ये मंत्र चल रहा होगा। इस मंत्र को जाप करना है। जी हाँ दोस्तों, इस मंत्र को जाप करके, जी हाँ दोस्तों, इस मंत्र को जाप करके आपको जो है किसी को भी वश में कर लेना है। बहुत चमत्कारी है। जी हाँ दोस्तों, और इसको सिद्ध कर लेना है, ठीक है। और दोस्तों जैसे ही जब यह मंत्र सिद्ध हो जाएगा, siyar singi के द्वारा आप उसको वशीकरण कर सकते हैं।
मात्र बस सात बार मंत्र को पढ़ करके फूंक लेना है जिस भी चीज में, और खिला दोगे ना भाई साहब गुलाम बन जाएगा। इतना प्रभावशाली मंत्र है, साबर मंत्र है मित्रों। ये साबर मंत्र अपने आप में सिद्ध होता है। इसको इसको किसी भी शुभ मुहूर्त में भी इसको सिद्ध कर लीजिएगा, ज्यादा नहीं इक्कीस बार, ठीक है, इक्कीस बार। और, और इसको सात बार मंत्र को पढ़ करके, सात बार इक्कीस बार पढ़ करके फूंक दीजिए किसी भी खाने पीने की चीज में, फिर देखिए चमत्कार आपको खुद पता चल जाएगा। यदि siyar singi को निम्नलिखित लक्ष्मी मंत्र से सिद्ध करके तिजोरी में रखा जाए तो धन की कमी नहीं रहेगी। जी हाँ दोस्तों, इससे क्या होता है कि तिजोरी जो है धन से भरी रहती है, माँ लक्ष्मी आपके घर में जो है सदैव विराजमान रहती हैं। जी हाँ दोस्तों, यानी उनकी कृपा और धन धान्य से आपका परिवार सुखी रहता है। मंत्र है, ध्यान सुनिए, आपको siyar singi को लेकर के उसमें इस मंत्र का जाप करना है। मंत्र है ओम श्रीम ह्रीम कमले कमलाय प्रसीद प्रसीद श्रीम ह्रीम श्री ओम महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का जाप करना है। और दोस्तों इस मंत्र को जाप कर लीजिए इक्कीस बार, और जाप करने के बाद siyar singi को जो है आप, आपको जो है इसको अपनी तिजोरी में रख देना है। आपकी तिजोरी धन से भर जाएगी भाई साहब, धन की कभी कमी नहीं होगी। अगर आपके जीवन में धन की कमी है, जी हाँ दोस्तों, अगर आपके जीवन में धन की कमी बनी रहती है, बहुत कमाते हैं, बच नहीं पाता है, ठीक है, और यदि आपका व्यापार मंदा चल रहा है, व्यापार नहीं चल रहा है, ऑफिस का काम नहीं चल रहा है, फैक्ट्री का काम नहीं चल रहा है, कैसा भी व्यव-, कैसा भी व्यवसाय हो, कैसा भी काम हो दोस्तों, आपको अपने पास ये जो है मतलब siyar singi रखनी है। और फिर देखिए आपका काम दोस्तों ये समझ लीजिए रफ्तार की तरह भागेगा, ध्यान रखिए दोस्तों। सियार की सिंगी इतनी पावरफुल है, मैं आपसे क्या बताऊं। इसके तो वैसे तो बहुत चमत्कार हैं, परंतु मैं इसकी आपको संपूर्ण जानकारी दे रहा हूं जो आपके काम आएगी, और इन प्रयोगों को करके आप अपने जीवन में सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों यदि सियार यदि सियार की पैर की नख को गले में धारण करके कहीं भी चला जाए तो व्यक्ति के मन चाहे कार्य को पूर्ण होते देखा गया है, यानी उसका काम पूरा हो जाता है। केवल इसके नख को, यानी नख यानी नखून, इसके नख को जड़ बुद्धि व्यक्ति अगर धारण कर ले तो चतुर और चालाक हो जाता है। अगर कोई जड़ बुद्धि है, जिसका जिसको मंद बुद्धि कहते हैं या पागल कहते हैं, ठीक है, अगर वो सियार के नखून को तांबे या पीतल के तबीज में मढ़ करके पहले सिद्ध कर ले मंत्र से, ठीक है, और फिर जो है दोस्तों इसको जो है क्या करे कि तबीज में भर करके गले में धारण कर ले तो मंद जो मंद व्यक्ति होता है वो चतुर और चालाक हो जाता है, वो इतना तेज हो जाता है उसकी बुद्धि कोई पकड़ नहीं पाता, क्योंकि सियार हमेशा चालाक जानवरों में गिना जाता है। इसकी नख से इसकी नक्श नख नख को सेही यानी सेही की कांटे के साथ, सेही एक जानवर होता है, उसके कांटे और इसके नख को शत्रु के घर में यदि डाल देंगे तो शत्रु परास्त हो जाता है। छोटे बच्चों को नजर टोना टोटका लगे तो उस बालक को सियार के नाखून को पहना देना चाहिए। धारण यानी धारण करा देने से बालक को नजर और टोना टोटका नहीं लगेगा। जी हाँ दोस्तों, कैसा भी टोना टोटका हो तत्काल खत्म हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इसमें जो ध्यान देने वाली बात है कि आपको सबसे पहले जो है siyar singi को सिद्ध करना है, ठीक है। किसी भी शुभ नक्षत्र में, दीपावली हो या फिर दोस्तों दशहरा हो या फिर दोस्तों धनतेरस हो या विश्वकर्मा पूजा हो, गोवर्धन पूजा हो, यानी कोई भी शुभ मुहूर्त हो, कोई भी त्योहार हो, आपको जो है इसको रात्रि में सिद्ध कर लेना है। रात्रि में 9 बजे से 12 बजे के बीच सिद्ध कर लेना है, ठीक है। मात्र 11 माला जपना है भाई साहब, एक घंटे में पूरा का पूरा जाप कर लोगे, ज़्यादा से ज़्यादा 2 घंटा लग जाएगा, लेकिन अगर अच्छे से जाप करोगे एक घंटे में हो जाएगा, ठीक है। एक घंटे में जो है आपको एक माला जप कर लेना है और सामने siyar singi रख लेना है और उसमें सिंदूर होना चाहिए, असली सिंदूर और असली तांबे का, तांबे मतलब तांबे या पीतल का जो है एक छोटा सा बॉक्स होना चाहिए, उसमें सिंदूर रखना है और और उसी में siyar singi रखनी है। इसके बाद दोस्तों उसको रख करके जो है उसको, इसको जो है किसी जो है रोली का एक कमल दल बना ले, वहाँ रख करके फिर जो है दोस्तों आपको ह्रीम क्लीम स्वाहा मंत्र का जाप करना है, ठीक है। कितनी बार आपको करना है, मात-, मात्र करना है 21 माला, ज़्यादा नहीं। और इस मंत्र से जब सिद्ध हो जाएगा ना, फिर आपको जो है अगर किसी का वशीकरण करना है, जी हाँ दोस्तों, तो आपको क्या करना है कि जो है सिद्ध siyar singi अचूक प्रभावशाली होती है और वशीकरण, वशीकरण के लिए siyar singi को निम्न मंत्र से 11 माला जप कर लें। और इसको दोबारा से अगर किसी का वशीकरण करना है, अपने, अपने प्यार में पागल करना है, गुलाम बनाना है, तो मंत्र है ओ मन मोहिनी रानी ऊंचे सिंहासन पर बैठी मोह रही दरबार मेरी शक्ति गुरु की भक्ति दुहाई तुझे गौरा पार्वती हनुमान की आन न लागे तो लौना चमारी की आन। तो दोस्तों इस मंत्र को जाप करना है, ये है वशीकरण मंत्र siyar singi के द्वारा सिद्ध करके आपको करना है। और इसको siyar singi को जिसको भी वश में करना है उसको छुआ देना, ठीक है। और छुआओगे भी नहीं, जहाँ siyar singi रखी अपने पास रखिए और यह मंत्र आपका जागृत हो जाएगा। इसके बाद उसकी तरफ देखते हुए और वहाँ पर फोटो रख लीजिए जिसको अब आपको वश में करना है siyar singi के बगल में। और जो है दोस्तों, और फिर आपको जो इस मंत्र का जाप करना है 21 बार, जी हाँ दोस्तों 21 बार 21 दिन तक करना है। ओम मन मोहिनी रानी ऊंचे सिंहासन पर बैठी मोह रही दरबार मेरी शक्ति गुरु की भक्ति दोहाई तुझे गौरा पार्वती हनुमान की आन न लगे तो लौना चमारी की आन। दोस्तों ऐसा करने से दोस्तों आपकी जो, आपकी जो भी इच्छा है वो पूरी हो जाएगी, वह व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा। और फिर इसके बाद दोस्तों जो तीसरा मंत्र है, यदि siyar singi को निम्नलिखित लक्ष्मी मंत्र से सिद्ध करके तिजोरी में रखा जाए तो धन की कभी कमी नहीं रहती है। जी हाँ दोस्तों, आपको इतना धन आएगा आप सोच नहीं सकते हो भाई साहब। ओम श्री ह्रीम कमले कमलाय प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्रीम ह्रीम श्री ओम महालक्ष्मी नमः। यह मंत्र जो है दोस्तों धन खींचने का यानी माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने का मंत्र है। और आपने siyar singi को लाते ही अगर इसको जपना चालू करा ना भाई साहब, माला माल हो जाओगे, रातों रात माला माल हो जाओगे, गारंटी है भाई साहब। ऐसे बहुत सारे लोगों ने siyar singi का प्रयोग करके लखपति करोड़पति बने हैं। जी हाँ दोस्तों, और siyar singi के बहुत सारे प्रयोग हैं। मान लीजिए siyar singi जब आप लाओगे ना, जब ये सिद्ध हो जाएगी दोस्तों, ये ये चलती है, हरकत करती है, जैसी सिद्ध हो जाएगी ना, इससे कहोगे siyar singi तुम जो है चलो, वो चलने लगेगी दोस्तों। जी हाँ, इसमें ऐसी शक्ति आ जाती है सिद्ध होते ही है। जो मैंने आपको ये प्रयोग बताया ना दोस्तों, ये साबर तंत्र से बताया है। जी हाँ दोस्तों, यानी पशु पक्षी तंत्र से मैंने आपको यह जानकारी दी है, जिसका प्रयोग करके आप दोस्तों जो चाहो वो पा सकते हो। अगर आपका व्यापार ठप है ना भाई साहब, अगर व्यापार ठप है आपका, काम धंधा नहीं चल रहा है, आप बहुत परेशान हो, दुखी हो, कष्ट से आपका पीछा नहीं छूट रहा है, ग्रह बाधा आपको परेशान कर रहे हैं ना भाई साहब, siyar singi की यानी कि सियार के सर में गांठ बन जाती है जो प्राकृतिक तौर पे वो निकल जाती है, ठीक है। तो दोस्तों siyar singi अगर जिसको भी मिल जाना भाई, वो किस्मत वाला माना जाता है, जल्दी नहीं मिलता भाई साहब। आजकल आपको नकली siyar singi मार्केट में मिल जाएगा, पर असली बहुत मुश्किल से मिलेगा। ये मिलेगा जंगली क्षेत्रों में, ठीक है। लेकिन सियार को मारा नहीं जाता है, इसको मतलब ना इस सियार, यानी कि सियार, सियार जो है इसको खुद प्राकृतिक तौर पे निकाल देता है। कई बार जो है लोग सियार को पकड़ के भी निकाल लेते हैं, लेकिन सियार को कोई नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, समझ रहे हो। siyar singi बहुत पावरफुल होती है, यानी उसके सर की गांठ होती है, गांठ तैयार हो जाती है, ठीक है। ये समझ लो, या समझ लीजिए कि ये सियार का सींग होता है, ठीक है, ऐसे। और इनको वैसे भी उसके द्वारा पेन नहीं होता, यानी दर्द नहीं होता, समझ रहे हो मेरी बात। और siyar singi बहुत पावरफुल है। और व्यापार में उन्नति के लिए आपको siyar singi लेनी है, सिद्ध कर लेना पहले ग्यारह माला जप करके, ठीक है। बहुत आसान है यार, कर लोगे, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। दोस्त, दोस्तों जो भी मैं प्रयोग बता रहा हूँ, अगर मेहनत करोगे तो सफल हो जाओ, गारंटी है मेरी, मेहनत करोगे तो सफल हो जाओगे। और एकांत में काम करना है, किसी को बताना नहीं। और फिर आपको एक तांबे का या पीतल का एक छोटा सा बॉक्स लेना है, उसमें सिंदूर डालना, शुद्ध शुद्ध सिंदूर हो, ठीक है। और उसमें जो इसको रख दीजिए, किसको, siyar singi को, और इसको बंद करके जहाँ जहाँ आपका व्यापार है वहाँ रख दीजिए चुपचाप। फिर देखिए दोस्तों कमाल, आप आपके दुकान में इतना इतना कस्टमर आएगा, इतना ग्राहक आएगा, चाहे कैसी भी दुकान हो, चाहे सोने चांदी की दुकान हो, चाहे आप एक ज्वेलरी हो, या फिर आप जो है एक जो है जोहरी हो, या फिर आप जो है आपकी लोहार की दुकान हो, या लोहे की दुकान हो, या कपड़े की दुकान हो, किसी भी प्रकार की दुकान हो, यहाँ तक कि दोस्तों अगर आपने बड़ी मारुति सुजुकी व्यापार भी खोला ना, तब भी उसमें ये काम करेगा दोस्तों। ये दोस्तों छोटी मोटी चीज मत समझना siyar singi को, सियार जानवरों में सबसे तेज माना जाता है, चालाक माना जाता है। और दोस्तों देखिए, भगवान ने हर एक जीव को कोई ना कोई कला, कोई ना कोई प्राकृतिक नेचुरल शक्ति दी है, यानी प्राकृतिक शक्ति दी है, जिसके बल पर कुछ भी किया जा सकता है, ठीक है। तो आप भी इसका इस, इस प्रयोग से आप सारे लाभ ले सकते हो। बहुत चमत्कारी होती है और तंत्र में इसका बहुत प्रयोग किया जाता है। siyar singi के बारे में एक नई वीडियो फिर से लेकर के आऊँगा। जी हाँ दोस्तों, ये था हमारा पार्ट पहला यानी भाग पहला था siyar singi के बारे में, और, और जो है siyar singi का जो है भाग दूसरा लेकर के आएंगे, उसका इंतजार करिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और ये प्रयोग गुप्त तौर पर करिएगा, किसी को बताइएगा मत, ये 100% काम करेगा। जी हाँ दोस्तों, मेहनत करना है दोस्तों, बिना मेहनत के कुछ नहीं मिलता भाई साहब, ठीक है। लेकिन दोस्तों यह siyar singi बहुत बहुत ही प्राचीन प्रयोग है और इसका प्रयोग बड़े बड़े मदारी तांत्रिक करते आ रहे हैं, तो इसलिए इसको हल्के मत लीजिएगा, बहुत वास्तव में बहुत चमत्कारी होती है, इसमें वास्तव में शक्ति होती है। और भाग दो में siyar singi का लेकर के आऊँगा, इंतजार करिएगा। तब तक के लिए नमस्कार। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए, क्योंकि हम अपने चैनल के माध्यम से ऐसी रहस्यमय तांत्रिक जानकारी लाते रहते हैं। और हमारे वीडियो को भी लाइक करना मत भूलिएगा। और दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका नाम है जो है रहस्यमय तांत्रिक दुनिया। तो दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में, धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं आप लोगों को एक ऐसी तांत्रिक जड़ी बूटी के बारे में बताने जा रहा हूं जिसके बारे में आप लोग सुन करके हैरान हो जाओगे। जी हाँ दोस्तों, यह एक ऐसी चमत्कारी तांत्रिक औषधि है जिसका प्रयोग करके कोई भी इंसान रातों रात मालामाल हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, और किसी को भी चुटकियों में वशीभूत कर सकता है, वशीकरण कर सकता है, सम्मोहित कर सकता है। दोस्तों यह बहुत ही पावरफुल चमत्कारी औषधि है। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए हम आपको बताते हैं। पहले ब्रह्मा जी ने अपराजिता नामक औषधि, जो कि संसार में गिरिकणिका नाम से विख्यात है, उसकी उत्पत्ति करी थी। जी हाँ दोस्तों, आदिकाल में जो महात्मा ब्रह्मा थे उन्होंने अपराजिता नामक औषधि का उल्लेख करा है काकचंडेश्वरी तंत्र नामक पुस्तक में। जी हाँ दोस्तों, और यह इतनी चमत्कारी है यह अपराजिता औषधि कि मैं आपसे क्या बताऊं। दोस्तों यदि आप इसको पुष्य नक्षत्र में, जी हाँ दोस्तों, यदि आप इसको पुष्य नक्षत्र में या हस्त नक्षत्र में तथा सूर्य या चंद्र ग्रहण में इसकी जड़ को यदि आप प्राप्त कर लेते हैं, जी हाँ दोस्तों, विधि विधान से अगर आप इसकी जड़ को विधि विधान से प्राप्त कर लेते हैं तो दोस्तों अगर आप इसकी जड़ को अपनी तिजोरी में जा कर के रख देंगे बिना बताए और विधि विधान से, तो मित्रों निश्चित ही आपके घर में पैसे की लाइन लग जाएगी, आपके घर में पैसे की वर्षा होगी, आपके घर में पैसा खींचा चलाएगा चुंबक की तरह। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों चलिए हम आपको आज इसी हैरान कर देने वाली तांत्रिक अपराजिता नामक औषधि के बारे में बताने जा रहे हैं। इसके नाम से ही दोस्तों स्पष्ट होता है, अपराजिता का अर्थ होता है कभी ना पराजय होने वाली, यानी कभी ना हारने वाली। दोस्तों अपराजिता का प्रयोग प्राचीन काल में राजा लोग युद्ध युद्ध जीतने के लिए भी करते थे। दोस्तों, इस तांत्रिक औषधि के अनेकों रहस्यमय tantrik prayog हैं, जिसका आज हमारी वीडियो में जो है उल्लेख किया जाएगा। तो ध्यान से इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा, अन्यथा कुछ समझ में नहीं आएगा। दोस्तों, बुद्धिमान मनुष्य पुष्प का समय होने पर पुष्पों का भी प्रयोग कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जिस टाइम पर अपराजिता, अपराजिता के जड़ी बूटी में जो है पौधे में जब पुष्प, पुष्प आता है तो आप उसके पुष्प का, पुष्प का भी प्रयोग कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप इसके पुष्प से सम्मोहित कर सकते हैं किसी भी व्यक्ति को। तो दोस्तों चलिए हम बताते हैं। तो दोस्तों जैसे मान लीजिए कल चंद्र ग्रहण है। जी हाँ दोस्तों, अगर कल चंद्र ग्रहण है तो आपको या चंद्र ग्रहण है या हस्त नक्षत्र है या पुष्प नक्षत्र है, तो दोस्तों आपको क्या करना है कि इससे एक दिन पहले आपको अपराजिता नामक औषधि को, जो बेल की भांति होती है, जो झोड़ी हुई होती है, उसको जाकर के निमंत्रण दे करके आना है। अपने साथ हल्दी चावल ले जाइएगा, थोड़ा पीतल के बर्तन में जल ले जाइएगा और उसको चढ़ाइए और अर्पित कीजिए, उसको प्रणाम करिए, उसको बोलिए, हे प्रकृति देव, हे, हे चमत्कारी दिव्य औषधि अपराजिता, मैं आपको प्रणाम करता हूँ। या प्रकृति माता बोलिए आप, मैं प्रणाम करता हूँ, जो भी मेरा कार्य है उसे आप सिद्ध करिए। आपको ये बोल करके प्रणाम करना है और आपको ये बोलना है कि मैं स्वतः कल आपको लेने आऊँगा, आप तैयार रहिएगा। आपको ऐसे बोलना है। और वहाँ पर जो है हल्दी चंदन लगाइए, जल डालिए और धूप, धूप वगैरह दिखा करके वहाँ से चले आइए। लेकिन ध्यान रखिएगा, आपको पीछे पलट कर नहीं देखना, अन्यथा आपके लिए, आपके लिए दोस्तों हानि हो सकता है। पीछे पलट कर नहीं देखना है, चाहे किसी की भी आवाज़ आए, या तुम्हारा भाई हो या तुम्हारे घर की हो, दोस्तों किसी की भी आवाज़ आए, आपको पीछे पलट कर नहीं देखना है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि उस टाइम पर वो, वो शक्ति आपकी परीक्षा ले रही होती है। इसके बाद आपको चुपचाप घर पे आ जाना। जिस दिन चंद्र ग्रहण हो दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, जिस दिन चंद्र ग्रहण हो, जैसे ही चंद्र ग्रहण पड़े उसी चंद्र ग्रहण लगते के साथ वहाँ पहुँच जाइए, ठीक है। और चंद्र ग्रहण में ही ये सारा काम करना है, या हस्त नक्षत्र पुष्प हो उस नक्षत्र में करना है, या पुष्प नक्षत्र हो उस समय करना है, सूर्य ग्रहण हो उसी समय आपको ये करना है। उसको उखाड़ के लाइए घर में। लाने के बाद दोस्तों इसकी जड़ को, जी हाँ दोस्तों, यदि इसकी जड़ को आप घिस करके चंदन के साथ मिला करके और इसको जो है माथे में तिलक लगाएँगे, लगा करके आप जिसके भी समक्ष जाएँगे वो मित्रों जैसे ही आपको देखेगा वो वशीभूत हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, और यदि आप इसकी जड़ को, जी हाँ दोस्तों, यदि आप इसकी जड़ को जो है सम्मोहनी मंत्र के द्वारा पढ़ करके किसी को भी यदि खाने के साथ दे देंगे तो दोस्तों वो वशीभूत हो जाएगा।
जी हाँ दोस्तों दोस्तों इस औषधि को प्रयोग करने से पहले आपको निम्न मंत्र पढ़ना है, जो मैं मंत्र आपको दे रहा हूँ। मंत्र ध्यान से सुने। ओम अमृते अमृते प्रभे सर्वसिद्धेश्वरी अम अमित प्रभे स्वाहा। यह मंत्र दोस्तों मैं आपको वीडियो में दे दूंगा, अपने डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगा, वहां से आप इस मंत्र को लेकर के प्रयोग कर सकते हैं। जब भी आप इसको प्रयोग करेंगे, तब जब आप उसकी जड़ को लाएंगे, तब आपको इसी मंत्र को जो है पढ़ करके, जी हाँ दोस्तों, इस मंत्र को पढ़ करके एक इस इस मंत्र को सात बार पढ़ करके उसमें फूंकना है। फूंकने के बाद फिर वो जड़ी बूटी जो है वो उसमें जान आ जाएगी, उसमें दिव्य शक्ति आ जाएगी। फिर मित्रों आपको क्या करना है कि उसे, उस जड़ी को, जी हाँ दोस्तों, उस जड़ी को जो आपने वो जड़ प्राप्त करी है अपराजिता की, उसकी जड़ को ला करके यदि आप जो है एक लाल कपड़े में, जी हाँ दोस्तों, इसको लाल कपड़े में लपेट करके जहाँ पर भी आप धन रखते हैं, पैसा रखते हैं, वहाँ रख दीजिए। भाई साहब पैसा इतना आएगा कि आप पूछो ही मत, दिन रात चौगुनी तरक्की करोगे, इतना चमत्कारी है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप मान लीजिए किसी कोर्ट कचहरी के काम में जा रहे हैं तो इसकी जड़ को ले लीजिए और इसका, इसकी जड़ को घिस करके माथे में तिलक कर लीजिए और इसकी जड़ को पर्स में रख लीजिए। ध्यान रखें चमड़े का पर्स नहीं होना चाहिए, ठीक है। बस आपको इसको जाना है और आपकी विजय जरूर होगी मित्रों, ये बहुत चमत्कारी है। दोस्तों अगर आप अगर आप दोस्तों अपराजिता के संपूर्ण बेल को यानी इसके पौधे को ला करके उसी नक्षत्र में ला करके इसको प्रणाम करके और इस मंत्र का जाप करके ओम अमृते अमृत प्रभे सर्वसिद्धेश्वरी अमित प्रभे स्वाहा, इस मंत्र का जाप करते हुए दोस्तों एक सात बार उस मंत्र, उस इसका जो पौधा है जिसका आपने लेप बनाया इसमें इस मंत्र को फूंकना है सात बार पढ़ के। फिर दोस्तों आपको उसी नक्षत्र में इसके लेप को अपने घर, अपने शरीर में लगा के रखना है दोस्तों, जब तक वो नक्षत्र है, यानी एक दिन तक पूरा। और आप दोस्तों देखेंगे कि आपकी आयु मित्रों 400 साल से ऊपर आयु हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आप लंबे समय तक जीवित रहेंगे, इतनी चमत्कारी है ये अपराजिता औषधि, बहुत दिव्य है मित्रों। यदि आप इसकी, इसकी अगर, अगर आप अंगूठी बना करके पहनते हैं, जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास कोई रिंग है और दोस्तों इस अपराजिता की जड़ की, इस अपराजिता की जड़ का नंग बना करके अंगूठी में जो है पिरो करके पहनते हैं दोस्तों, आपको नौ ग्रह से भी छुटकारा मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत चमत्कारी औषधि है, यह कई रोगों को ठीक करती है। जी हाँ दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। ऐसी ही जानकारी पाने के लिए दोस्तों आप सभी हमसे जुड़े रहें और आने वाले भविष्य में भी हम आपको ऐसी ही जानकारी लाते रहेंगे। तो दोस्तों ऐसी ही जानकारी पाने के लिए मित्रों सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए और जी हाँ दोस्तों, और वीडियो को भी लाइक कर लीजिए। तो दोस्तों और इसको अपने भाई मित्रों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल के माध्यम से ऐसी ही रहस्यमयी तांत्रिक जड़ी बूटियों के बारे में जानकारी लाता रहता हूँ, तांत्रिक साधनाओं के बारे में, तांत्रिक पक्षियों के बारे में तथा तांत्रिक दिव्य चमत्कारी साधनाओं के बारे में एवं आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के बारे में, तांत्रिक जड़ी बूटियों के बारे में, अनेकों प्रकार की जादू टोना तंत्र तांत्रिक तंत्र मंत्र की अनेकों प्रकार की रहस्यमयी जानकारी लाता रहता हूँ जो आपके ज्ञान में वृद्धि करेगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही।